हेलो दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सबका हमारे चैनल Satya At Kitchen में। आज फिर से roti की वीडियो शेयर करने वाली हूँ। सबसे पहले देख लें, यहाँ पे मैंने जो है थोड़ा ढीला डो तैयार किया है। साथ में लिया है सूखा आटा, जिसको परथन भी कहते हैं। अब यहाँ पे लोई ली है और इसे गोल करके सूखे आटे में लपेटेंगे। roti की बहुत सारे वीडियो मैंने बनाई हैं, आप मेरी प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। आज जो है roti फिर से शेयर कर रही हूँ, इसके दो तीन रीज़न हैं। आज जो आपके साथ फिर से roti की वीडियो शेयर कर रही हूँ, इसका रीज़न है पहला कि ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। दूसरा, मुझे शेयर करते हुए खुशी इसलिए हो रही है कि अभी मेरा एक roti का शॉर्ट वन एम चला गया है, तो मुझे लगा कि अब तो शेयर करना ही चाहिए। और तीसरा ये है कि बहुत सारे सब्सक्राइबर और व्यूअर जो हैं मेरे, वो roti बनाना सीख रहे हैं। ये बहुत ज़्यादा खुशी की बात है। और आज जो roti का वीडियो मैंने बनाया है, इस वीडियो में अलग-अलग एंगल से शूट किया है और आपको जो भी क्लिप लगता है कि देख करके आप सीख सकते हैं, आप बेहिचक स्किप करके देखें और सीखें। यहाँ पे भी अगर आपको समझ में नहीं आता है तो roti की प्लेलिस्ट ज़रूर चेक करें। और आपसे, आपको roti से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो, आप बेझिझक कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। तो इस तरह बातों बातों में एक roti मैंने बेल ली। अब आप यहाँ पे देखें, मीडियम साइज़ की मैंने लोई ली है। इसको लपेटना है सूखे आटे में, जिसे परथन कहते हैं। अब इसे बेलेंगे। बेलते हुए देखिए अलग एंगल से मैंने यहाँ पे शूट किया है। तो सबसे पहले गौर से देखें, यहाँ पे बेलते हुए बेलन को देखें कैसे मूव कर रहा है ये। और मूव करते हुए ही आप देखेंगे कि जो roti है इसको और परथन चाहिए, क्योंकि ये ढीला डो है। तो बिगिनर्स जो हैं वो ज़्यादा ढीला डो ना तैयार करें। तो इस तरह से जब भी आपको लगता है कि ये चिपक रहा है बेलन से, बस उठाना है, सूखे आटे में इसे रखना है, लपेटना है और आपको फिर से इसे बेलना शुरू करना है। तो यहाँ पे जो है लगभग दो तीन या चार क्लिप मैंने ऐड किया है, आप यहाँ पे देख लें। आपको जो भी लगता है कि जिस भी एंगल का वीडियो आपको समझ में आता है, आप स्किप करके देखें या आप चाहें तो पूरा का पूरा वीडियो भी देख सकते हैं। लोई तो आप जिस तरह की रखना चाहें, मीडियम रखें, बड़ी रखें या छोटी रखें, ये बिल्कुल आपके ऊपर है। मैं तो सिर्फ आपके साथ gol roti kaise banate hain बस वही शेयर कर रही हूँ और इस पर मैंने ढेरों वीडियो बनाई है। तो जिस तरह से मैंने आपके लिए ढेरों वीडियो बनाया है, उसी तरह से आप भी अगर कुछ सीखते हैं, आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो आप लाइक किए बिना बिल्कुल ना जाएं और आप उनके साथ शेयर करें जिनको भी इसकी ज़रूरत है।
और निश्चित तौर पे आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो अभी जो है सब्सक्राइब कर लें, मैंने बोला इसका मतलब ये नहीं कि वीडियो का एंड होने वाला है। वीडियो आपको पूरा देखना है, अलग-अलग एंगल से शूट किया है, तो कोई ना कोई जो है आपको देख करके लगेगा कि आप वहाँ से कुछ सीख पा रहे हैं। बस आप एक चीज़ गौर से देखें कि परथन कब ज़रूरत पड़ती है, जब चिपकता है। तो यहाँ पे इस तरह से मैंने roti बनाई है और ये roti बिल्कुल गोल बनी है और आपकी roti भी गोल इसी तरह से बन सकती है। तो देख लिया आपने, मैंने यहाँ पे बना लिया है। साथ ही आप कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें कि आपको आज का जो roti का वीडियो है वो कैसा लगा। क्या आप आज के वीडियो से कुछ सीख पा रहे हैं? अगर सीख पा रहे हैं तो बिल्कुल आप कमेंट ज़रूर करें, मुझे भी तसल्ली होगी जान करके और मेरा भी उत्साह बढ़ेगा कि मैं नेक्स्ट ऐसे ही कोई वीडियो में कुछ आपके लिए नया करूँ। तो यहाँ पे आपने देखा कि मैंने इसमें परथन जो है कब कब लिया है। जो एक्सपर्ट होते हैं वो इतना सूखा आटा यानी परथन नहीं लगाते हैं। मैं बहुत ज़्यादा सूखा आटा नहीं लगाती हूँ। मैं जो कुछ भी कर रही हूँ यहाँ पर हर तरह के डो तैयार करती हूँ, अलग-अलग जो है मीडियम और बड़े साइज़ की, छोटे साइज़ की लोई लेती हूँ, सब कुछ आपके लिए है। सो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब। धन्यवाद।